हेलो और वेलकम दोस्तों मैं हुँ दीपक और आप देख रहे हुए दीपक शेलार यूट्यूब चैनल को तो दोस्तों आज के इस वूड़ी में मैं आप लोगों बताऊंगा कि काइन मास्टर में इस सारा से फायर इपक्ट वाले नेम आप कई से बाना सकते एक दम ईवी लि है उफिक्सर्ट एम जो फांट करें फांट हम ने पिक्सर्ट एपलीकेशन में किस सारा से कि वह मुंद कर लेते हैं किस थी मुद्ध हम ठोडशा निया के सभपchemical क्र देंगे कि मुद्ध का मैं अधार हम एक क्लिक करके यहां पर हमें फॉझ चेक करने तो हमें यहां पर फॉझ चंज करना तो फॉझ चेंज करने के लिए यहां पर फायर इप्रेक्ट वाला फांड ले लेते हैं और इसके बाद हम कलर सब्सक्राइब करें तो यह वाला इमेज आप लोगों को निचर में डिस्क्रिप्चन में इसका लिंक दे दूंगा वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं तो इसके बाद हम इसे सेव कर लेते हैं तो हमारा नाम लगबग जैसे फायर जैसा लिखा हुआ है तो हम इसको सेव कर लेंगे जो कि नमें नेम लिखना फोड़्ेश इन यहां हमें से फिर्फोल जो करें लेके हम वहारा सिम यहांसे हम्सेशा को 17 जिसको से लेकशन करें हे maar भिसको सेवव करने के बाद हमरा सारा काम जो कुछ होतं हिक सार्ट अब्लीकेशन का तो होगा है तो हम चलेगे अपने कायनमेस्टर अप्लीकेशन right now to have a तो प्रोड़ट्ड ओपन किए हमें ब्लैक प्रोड़ुक्त यहां पर यहां पर में ब्लांक करेंट तो यहां पर वाइट कलर में हम एक इमेज ले लेते और इसको कर ले इस पर हम अभी बाकी का वर्क करेंगे इन में हमें वाइप राइट वाँ करते वाला आंपे और इसके बात हमें इसको करना है उसके बाद फिर से लेयर में जाके मेड़े में जाके सेकंड इमेज जो हमने वाना के लिए उसे सिलेट करना है और एकुरेट पहली इमेज के उपर हमें इसको सेट कर लेना है इसको भी हमें जहां तक चाहिए वहां तक इसको हम खीच लेते और इसके बाद इसको एकुरेट इसको हमें ओर लो एनिमेशन देना है इन आउट का में कुछ अनिमेशन नहीं दे और या और यहाँ जो दीखा रहा हूँ यहाँ पर फिल्प करकर कुछ आइसा कुछ लिखा हुआ है उसे एनिमेशन को हमें दे देना इसके बाद आप देख सकते हमारा जो कुछ फायर एपेक्ट वाला इमेज था ओरेड़ी हो गाया हमारा वर्किंग हो गया या इस तारह से आप फायर एपेक्ट वाले एनिमेशन आप अपने मोबाइल से काइन मास्टर में इदी बाना सकते हैं पिक्सार की मदद से इस तारह सी इसे बाना दिये आपको सेव करना है तो प्रो और मैं ऐसे इंट्रेस्टेड वीडियो आपको लेकर आता रहूंगा तो आप देख सकते हैं इस तरह से आपके यह हमारा फायर एप्रेक्ट वाला नेम यहां पर बन चुका है बस आज के वीडियो में इतना है दोस्तों थैंक्यू जय हिंद वंदे मातर हूं